तो उसी प्रकार से ये मन समाप्त हो जाता है। जिस प्रकार से जंगली जानवर को शिकारी समाप्त कर देता है, वो कितना भी ताकतवर क्यों न हो, तो मन भी कितना ही ताकतवर क्यों न हो, कितने ही इंद्रियों को उठाए हुए घूमे, कितना भी इंद्रियों को कंट्रोल करने का प्रयास करे, लेकिन मन एक समय के ऊपर अपनी पकड़ छोड़ देता है। मन इनको इधर उधर कितना भी भगाए, कितना भी दौड़ लगाए, लेकिन एक समय आता है कि मन सारी इंद्रियों को छोड़ देता है। कब? जब आप जागृत की अवस्था में होगे तब, सांसारिक अवस्थाओं में नहीं। सांसारिक अवस्थाओं में तो मन का इतना गहरा खेल है कि मरते समय जब ये प्राण छूट रहा होगा, एक एक इंद्रियों से प्राण सिमट रहा होगा, तब भी ये मन यही कहेगा थोड़ा सा और भोग भोग लें, अभी थोड़ी सी भोग की और इच्छा है, अभी थोड़ी सी भोग की और भूख बची हुई है, अभी भोग का थोड़ा और विचार है, थोड़े से दिन और मिल जाएं और भोग इच्छाएं पूरी कर लूं, मन के अंदर जो चल रहा है इन वस्तुओं को थोड़ा और इस्तेमाल कर लूं, इंद्रियां का थोड़ा सा और प्रयोग कर लूं, और खुशी मिल जाए और आनंद मिल जाए। लेकिन इसमें आनंद नहीं है, इसमें वो ज्वाला है जो हर रोज बढ़ती जाती है। जैसे घी डालने से हर रोज अग्नि में के अंदर जितना भी आप घी डालोगे वो अग्नि उतनी ही बढ़ती जाएगी। उसी प्रकार से ये मन की अग्नि है। जितना भी हम भोग भोगेंगे, जितना भी संसार के अंदर दौड़ेंगे, जितना भी हम संसार में रस लेने का प्रयत्न करेंगे, जितना आनंद लेने का प्रयत्न करेंगे, जितना मन से हम इस संसार के अंदर घुसने का प्रयास करेंगे, मन को जितनी हम खुशी देने का प्रयास करेंगे, मन उतना ही संसार के अंदर बुरी तरह से जाल की तरह से फंस जाएगा। न निकाल पाएंगे, न इधर भागेंगे, न साधना होगी, न शरीर रुकेगा, न कंट्रोल होगा, विचारों के ऊपर भी नहीं होगा, जीवन के ऊपर भी नहीं होगा, न पाप पुण्य को समझ पाएंगे, न संसार को समझ पाएंगे, न जीव और ब्रह्म में भेद कर पाएंगे। बहुत लोग बोलते रहते हैं कि हम साधना कर रहे हैं, अनेकों सवाल उत्पन्न होते हैं आप लोगों के भी। कुछ लोग मेरे से पूछने से शर्माते हैं, कुछ सोचते हैं टाइम नहीं है, कुछ लोग सोचते हैं नहीं अभी समय नहीं आया होगा, कुछ लोग सोचते हैं अपने आप ढूंढ लेंगे। अनेकों प्रकार के अपने मन मुताबिक अपने प्रश्नों के उत्तर स्वयं ही खोज लेते हैं। लेकिन साधना, बहुत लोगों को साधना करने का नहीं पता कि साधना कैसे करें। साधना जब शुरुआत होती है, सुबह उठते हैं, कुछ लोग उठते ही बैठ जाते हैं कि बैठ गए, वो उस समय न सो रहे न जाग रहे, आलसी शरीर होगा, वो सोचते हैं ध्यान लग गया, लेकिन वो ध्यान नहीं लगता। हम आज्ञा चक्कर से गिर करके नीचे कंठ कमल में आ जाते हैं और वो ध्यान नीचे आ जाता है। आप लोग सोचते हैं कि हाँ ध्यान लगा हुआ है, लेकिन वो अर्ध निंद्रा की स्थिति है। वो अर्ध निंद्रा की स्थिति ध्यान नहीं होता। न आप ध्यान के अंदर हैं न आप नींद के अंदर हैं, लेकिन आपको ये खुशी महसूस, आज तो बड़ा ध्यान लगा, बहुत तेज ध्यान लगा है, बिल्कुल शांत हो गया। अरे आप ध्यान के अंदर नहीं हैं, आप निंद्रा के अंदर हैं, आप सोए हुए हैं। कुछ लोग एकदम से उठते हैं, मुंह के ऊपर थोड़ा जल के छींटे मारते हैं, मुंह धोते हैं और बैठ जाते हैं, एकाग्र होकर के प्रयास करते हैं कि ध्यान लग जाए। वो लोग थोड़ी देर पूरा ध्यान रहता है, लेकिन धीरे धीरे ध्यान हाथ से छूटने लगता है, मन से दूर होने लगता है और एकदम से फिर निंद्रा का झटका आया, सोचा ध्यान लग गया, ऐसे भी ध्यान नहीं लगता। कुछ लोग इतना शरीर को ढीला छोड़ देते हैं कि आसन एकदम से गर्दन कहाँ यहाँ आकर के लग जाती है और ढीला सा होने लगता है और सोचते हैं ध्यान लग गया, मैं तो ध्यान के अंदर बैठा हुआ हूँ। ये भी ध्यान नहीं है। बहुत लोग बैठे हुए इधर उधर के विचार इकट्ठे करते हैं, मन को दौड़ाते रहते हैं। मन के अंदर सुबह से लेकर के जो क्रियाएं प्रतिक्रियाएं पूरा दिन चलती हैं, उनके विचार चलते रहते हैं। याद रखना, विचार कभी ध्यान नहीं हो सकता और विचार ध्यान नहीं है। और जो आपके अंदर वे विचार घूम रहे हैं, जो आपके अंदर जो आपने ज्ञान मान लिया है ये घूम रहा है, जो आपके अंदर आपने जो ये शब्द पैदा कर लिए हैं, जो आपके अंदर ये रटे रटाए शब्द गूंज रहे हैं, ये भी ध्यान नहीं है। फिर ध्यान कैसे लगता है? फिर आप प्रयास करते हैं कि कुछ लोग एक घंटा रटा, दो घंटे रटे, ऐसे के ऐसे चारपाई के ऊपर या आसन के ऊपर, जैसे भी बेड के ऊपर, ऐसे के ऐसे रजाई ढकी, कंबल ओढ़ा और पैर सीधे खुले कर दिए और सो गए। सोचते हैं हिलना नहीं चाहिए, ध्यान लगे लगाए मैं सो जाता हूँ।
ये स्थिति शाम के टाइम कुछ लोग प्रयोग करते हैं कि मैं ऐसे ध्यान लगे लगे ऐसे कैसे सो जाऊं। ये ध्यान नहीं है, ये निंद्रा है, ये भ्रम है, ये भूल है और ये अज्ञान है जो हमने मान लिया, जो हमने मनमाने आचरण से इसको तैयार कर लिया, हमने इसको ध्यान का नाम दे दिया। कुछ लोगों को स्वप्न दिखाई देते हैं, छोटी मोटी घटनाएं दिखाई देती हैं, वो रटते रहते हैं, कुछ उसमें मिला देते हैं, कुछ घटा देते हैं, कुछ बढ़ा देते हैं। जब सामने वाला कुछ बताने लगता है मुझे ये दिखाई दिया, उसमें अपने पास से दो चार जोड़ करके इधर उधर बातें करके अपनी भी बताने लगते हैं कि मुझे ये दिखाई दिया, हम बैठे थे, ये हुआ, ये घटनाएं हुई, ऐसा हुआ। अरे ये ज्ञान नहीं है। ज्ञान बहुत गंभीर विषय है, ध्यान बहुत गंभीर विषय है। ध्यान की बातें ऐसे नहीं बोली जाती। ध्यान जितना भी गंभीर होगा, जितना भी आंतरिक होगा, जितना भी आप अंदर में रखेंगे, जितना ये रहस्य गुप्त होगा, जितना आप अंदर में संभाल करके रखेंगे, जितना भी आप झेल पाएंगे, जितना आप अपने तक सीमित रख पाएंगे, आपकी ताकत, आपकी स्पीड, आपका ध्यान, आपका सुमरण उतना ही मजबूत होगा।